So what's up guys, first of all welcome to our channel help hai beta.
तो नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उस महान शख्स के बारे में जिसे पहले मंदबुद्धि कहा गया और बाद में कई पुरस्कारों से नवाजा गया, जिसे पहले पागल बताया गया और बाद में विश्व का सबसे बुद्धिमान इंसान बोला गया। जी हाँ, आज की वीडियो लीजेंड अल्बर्ट आइंस्टाइन के ऊपर होने वाली है, जिन्हें विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। इस वीडियो में हम अल्बर्ट आइंस्टाइन से उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो शुरू से एंड तक नॉलेज से भरी हुई है, तो वीडियो में बिना स्किप किए हुए एंड तक देखना, क्योंकि वीडियो में एक बिग अनाउंसमेंट भी होगी जिसका आप सभी को फायदा होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन है 12 नवंबर 1880, 18 अगस्त 1884, 14 मार्च 1989 या फिर 12 दिसंबर 1890 ईस्वी में। वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए जाएंगे सबका आंसर गेस करने के लिए आपको 3 सेकंड का समय मिलेगा। इस क्वेश्चन के लिए आपका समय शुरू होता है अब। आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, 14 मार्च 1889 ईस्वी में। अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्म 14 मार्च 1889 ईस्वी में हुआ था। क्वेश्चन सेकंड है, अल्बर्ट आइंस्टीन का जन्म किस देश में हुआ था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, जर्मनी में। अल्बर्ट आइंस्टाइन का जन्म जर्मनी साम्राज्य के वुर्टमबर्ग के उल्म में हुआ था। क्वेश्चन थर्ड है, अल्बर्ट आइंस्टीन किस धर्म से संबंध रखते थे? आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, यहूदी धर्म से। अल्बर्ट आइंस्टीन यहूदी धर्म से संबंध रखते थे, लेकिन वो किसी भी धर्म को नहीं मानते थे। क्वेश्चन 4 है, अल्बर्ट आइंस्टीन ने किस विद्यालय में अपनी शिक्षा प्राप्त की थी? आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3, ज्यूरिख विश्वविद्यालय। अल्बर्ट आइंस्टीन ने ज्यूरिख विश्वविद्यालय में अपनी शिक्षा प्राप्त की थी। क्वेश्चन 5 है, अल्बर्ट आइंस्टीन की कितनी पत्नियां थी? आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2, दो पत्नियां। अल्बर्ट आइंस्टीन की दो पत्नियां थी, कौन-कौन थी और कितने कितने समय के लिए थी, उसके बारे में हम अगले प्रश्नों में बात करेंगे। तो अब बात कर लेते हैं उनकी पत्नियों के बारे में। क्वेश्चन 6 है, अल्बर्ट आइंस्टीन की पहली पत्नी का क्या नाम था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर 1, मिलेवा मैरिक। अल्बर्ट आइंस्टीन की पहली पत्नी मिलेवा मैरिक थी, जो कि 1903 से 1919 तक उनके साथ रही थी। तो अब बात करते हैं उनकी दूसरी पत्नी के बारे में। क्वेश्चन 7 भी यही है कि अल्बर्ट आइंस्टीन की दूसरी पत्नी का क्या नाम था?
आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, एल्सा आइंस्टीन। अल्बर्ट आइंस्टीन की दूसरी पत्नी एल्सा आइंस्टीन थी, जो कि उनके साथ 1919 से 1936 ईस्वी तक रही थी। क्वेश्चन एट है, अल्बर्ट आइंस्टीन के कितने बच्चे थे? तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, तीन बच्चे। अल्बर्ट आइंस्टीन के तीन बच्चे थे, जिनका नाम था लेजल मैरिक, हैस अल्बर्ट आइंस्टीन और एडवर्ड आइंस्टीन। क्वेश्चन नाइन है, अल्बर्ट आइंस्टीन को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार कब मिला था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, 1921 ईस्वी में। महान भौतिकी वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन को भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 1921 ईस्वी में दिया गया था। और क्वेश्चन टेन है, अल्बर्ट को मेट्यूक्सा पदक कब दिया गया था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, 1921 ईस्वी में। अल्बर्ट्स को मेट्यूक्सा पदक 1921 ईस्वी में दिया गया था। अल्बर्ट आइंस्टीन को 1921 में दो पदक दिए गए थे, पहला भौतिकी का नोबेल पुरस्कार था और दूसरा था मेट्यूक्सा पदक। और क्वेश्चन 11 है, आइंस्टीन को कोपले पदक कब दिया गया था? आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, 1925 ईस्वी में। अल्बर्ट आइंस्टीन को कोपले पदक 1925 ईस्वी में दिया गया था। क्वेश्चन 12 है, आइंस्टीन को मैक्स प्लैंक पदक कब दिया गया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। अल्बर्ट आइंस्टीन को मैक्स प्लैंक पदक उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में दिया गया था। क्वेश्चन थर्टीन है, आइंस्टीन को टाइम सदी के सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति पदक कब मिला था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में। विश्व के महान बुद्धिमान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन को टाइम सदी के सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति का पदक उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में दिया गया था। हालांकि उस समय उनकी मृत्यु हो चुकी थी, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे में यह पदक उनके पुत्र को दिया गया था। और क्वेश्चन 14 है, आइंस्टीन ने कितने वैज्ञानिक शोध पत्रों का प्रकाशन किया था? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, तीन सौ। महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन ने 300 से ज्यादा वैज्ञानिक शोध पत्रों का प्रकाशन किया था। तो क्वेश्चन 15 है, आइंस्टीन ने फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की व्याख्या कब की थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, 1921 ईस्वी में। आइंस्टीन ने फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की व्याख्या 1921 में की थी, जिसके लिए उन्होंने उनको भौतिकी विज्ञान का नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। तो क्वेश्चन 16 है, अल्बर्ट आइंस्टीन ने फोटो इलेक्ट्रिक का सिद्धांत कब दिया था?
तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, 1905 ईस्वी में। अल्बर्ट आइंस्टीन ने फोटो इलेक्ट्रिक का सिद्धांत 1905 ईस्वी में दिया था। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं उस बिग अनाउंसमेंट के बारे में। तो अनाउंसमेंट ये थी कि अब से हमारे चैनल पर लीजेंड्स Gk सीरीज शुरू हो चुकी है, जिसकी वीडियो एवरी फ्राइडे को शाम सात बजे आएगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको इस सीरीज की आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। क्वेश्चन 17 है, अल्बर्ट आइंस्टीन ने विशेष सापेक्षता के सिद्धांत की घोषणा कब की थी? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, 1916 ईस्वी में। अल्बर्ट आइंस्टीन ने विशेष सापेक्षता के सिद्धांत की घोषणा 1916 ईस्वी में की थी। क्वेश्चन 18 है, आइंस्टीन के पिता का क्या नाम था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, हेरमेनियन आइंस्टीन। आइंस्टीन के पिता का नाम हेरमेनियन आइंस्टीन था। क्वेश्चन 19 है, अल्बर्ट आइंस्टीन की माता का क्या नाम था? तो इसका आंसर होगा option number two, Pauline Koch. Albert Einstein की माता का नाम पॉलिन कोच था। तो क्वेश्चन 20 है, अल्बर्ट आइंस्टीन की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, 18 अप्रैल 1955 ईस्वी में। महान भौतिक नोबेल पुरस्कार विजेता और कई अन्य पुरस्कारों से सम्मानित महान अल्बर्ट आइंस्टीन की मृत्यु 18 अप्रैल 1955 ईस्वी को हुई थी। तो दोस्तों अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देखा है तो I am damn sure कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपने इस वीडियो से थोड़ा कुछ भी सीखा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें आगे वीडियो बनाने के लिए काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। और ये भी बताएं कि आपको इन 20 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का सही आंसर आता था। और हमारे चैनल पर कॉम्पिटेटिव एग्जाम प्रिपरेशन से रिलेटेबल कॉन्टेंट हमेशा प्रोवाइड की जाता है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। हम मिलते हैं आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care and thanks for watching this video in the end.